जब किसी भी बिजनेस में कस्टमर का footfall बढ़ेगा, sales का वॉल्यूम बढ़ेगा, तो बिजनेस का आकार बढ़ेगा। यही बिजनेस का सबसे बड़ा रामबाण है। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है और हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं। और इतना सारा बिजनेस सेटअप हम कैसे कर पाए? ये कर पाए केवल अपने कस्टमर की मदद से। और आज मैं आपको यही बताने वाला हूं कि अपने बिजनेस में sales का वॉल्यूम बढ़ाना है तो कस्टमर का footfall कैसे बढ़ाएं और आए हुए कस्टमर्स को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट या सर्विसेज हम सेल कर पाएं। तो जो टेक्निक मैं आपको बता रहा हूं वो टेक्निक है work on window and entrance. ज़्यादातर ट्रेडिशनल बिजनेस ओनर पता है क्या करते हैं, शॉप के अंदर तो बहुत पैसा लगा लेते हैं, बढ़िया प्रोडक्ट है, एक एक चीज़ बढ़िया तरह से प्लेस की हुई है, अच्छा इंटीरियर किया हुआ है, पर शॉप की विंडो और शॉप के एंट्रेंस पर काम नहीं करते। ध्यान रखिएगा, अंदर आने के बाद अगर आपने प्रभावित कर दिया तो वो वो कस्टमर है जिसने अंदर आने का मन बना ही लिया था। लेकिन हमें तो उन लोगों को ही प्रभावित करना है जो अभी स्टोर में, शॉप में, शोरूम में अंदर नहीं आए हैं। और वो कब प्रभावित होंगे? जब आपकी विंडो और एंट्रेंस बहुत अट्रैक्टिव होगा। आप देखिए, आप रेस्टोरेंट के बाहर जाते हैं, आप देखते हैं वहाँ पर कोई ना कोई सोवेनियर बना हुआ है, कोई ना कोई स्टैचू बना हुआ है, कोई ना कोई ऐसा आर्ट बना हुआ है जहाँ पर लोग सेल्फी क्लिक कर रहे हैं। और आज तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का युग है। अगर आपका एंट्रेंस या आपकी विंडो बहुत डिजाइनर होगी या इस तरह की होगी कि लोग वहाँ सेल्फी क्लिक करें, तो सोशल मीडिया पर वो खुद प्रमोट करेंगे। जैसे आप मैकडी के बाहर देखें तो एक स्टैचू बैठा होता है, एक जोकर बैठा होता है और लोग उसकी गोद में बैठकर, उसके साइड में बैठकर, उसके हाथ के नीचे बैठकर अपने फोटो क्लिक करते हैं और वो सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं। तो कहीं ना कहीं बाकी लोगों को पहुंचने के लिए, आने के लिए प्रेरित भी करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यार मैं ऐसा क्या करूं। अरे कुछ भी एग्जाम्पल किसी भी ब्रांड का उठाकर देखें तो आपको बहुत सारे इंस्पायरिंग आइडियाज़ मिल जाएंगे। जैसे रेस्टोरेंट आते हैं धर्म गरम, तो वहाँ धर्मेंद्र की फोटो लगी हुई है, वहाँ पर जय वीरू की मोटरसाइकिल रखी हुई है। तो लोग ऐसी जगह पर अट्रैक्ट होते हैं कि यार यहाँ पर ऐसी चीज़ें हैं जहाँ सेल्फी खींचेंगे, बड़ा सा अपना सोशल मीडिया प्रोफाइल बनाएंगे और लोगों के साथ शेयर करेंगे। या आपने कोई स्टैचू खड़ा किया हुआ है, कई रेस्टोरेंट्स के बाहर में वो डोनाल्ड डक बना के खड़ा कर देते हैं, मंकी बना के खड़ा कर देते हैं जो लोगों को इन्वाइट करता रहता है, तो बच्चे भी अट्रैक्ट होते हैं। आपको देखना है कि आपका प्रोडक्ट किस तरह का है, किस तरह के आपके यूज़र हैं, उस तरह की चीज़ें बनाकर जब आप बाहर खड़ी करते हैं तो वो लोग ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं और आपके शॉप का footfall आसानी से बढ़ता है। दोस्तों विंडो और एंट्रेंस को बढ़िया बनाकर आपने कस्टमर को अट्रैक्ट को कर लिया, लेकिन अब कस्टमर जब अंदर आएगा ना तो वहाँ भी उसको कुछ डिफरेंट दिखना चाहिए। इसका मतलब ये है कि अनयूजुअल डिस्प्ले शेप आप बनाएं, जैसी शेप उसने कहीं ना देखी हो। मैं एक स्टोर पर गया हुआ था, वो शू स्टोर था, और शू स्टोर पर एक शू का बहुत बड़ा सोल बना हुआ था, मतलब एक वॉल के ऊपर ऐसे उल्टा शू बना हुआ था और वहाँ पर रैक लगे हुए थे, बहुत सारे शू डिस्प्ले थे। तो ऐसा लगा यार वाह क्या चीज़ है, है ना। तो कई चीज़ें ऐसी होती है, जैसे हम गए तो वहाँ पर अंदर वो रेस्टोरेंट है, लेकिन वहाँ पर जो डिस्प्ले बना हुआ है वो मेट्रो का डिज़ाइन बना हुआ है। अभी दिल्ली में एक मेट्रो रेस्टोरेंट बना है, ऐसा लगेगा कि आप मेट्रो स्टेशन पर हैं और अंदर जाने के बाद आपको लगेगा मेट्रो के डब्बे में आ गए हैं। तो उन्होंने जो रूम का डिज़ाइन है ना वो इस तरह से किया जैसे मेट्रो होता है। तो अनयूजुअल डिस्प्ले होता है। कई बार आपने देखा कोल्ड ड्रिंक के जो रैक्स बने हुए हैं वो ज़्यादातर स्क्वायर बने होते हैं, राउंड बने होते हैं, लेकिन एक कंपनी ने तो कोल्ड ड्रिंक का रैक ही कोल्ड ड्रिंक की बॉटल की तरह बना दिया। उसी बॉटल में बहुत सारी बॉटल रैक्ड है, तो ईजी टू यूज हो जाता है और कस्टमर के माइंड में एक ब्रांड रिकॉल भी होती है। तो अनयूजुअल डिस्प्ले आप बनाते हैं तो वहाँ पर कस्टमर का एक्सपीरियंस डिफरेंट होता है और कई बार अनयूजुअल डिस्प्ले देखने के बाद कस्टमर सेल्फी क्लिक करके भी सोशल मीडिया पर पोस्ट करता है और आपका फ्री में मार्केटिंग हो जाता है। तो ये भी तो इंपॉर्टेंट है कि कस्टमर ही आपकी मार्केटिंग करे तो आपको footfall और ज़्यादा आने वाला है। तो डिफरेंट डिस्प्ले बनाएं, अनयूजुअल डिस्प्ले बनाएं जो लोगों ने सोचा भी नहीं हो। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट टेक्निक है वो ये बताती है हमें कि एनकरेज प्रोडक्ट टेस्टिंग। कस्टमर को जब प्रोडक्ट टेस्टिंग की ऑफर आप देते हैं ना, तो जब वो प्रोडक्ट को टेस्ट करता है, फील करता है, एक्सपीरियंस करता है, तो उसको अगर प्रोडक्ट पसंद आया तो वो खरीदने के लिए तैयार हो जाता है। आप देखो बहुत सारे प्रोडक्ट हैं। आ, मैं अगर बात बताऊँ ना तो यूपी में एक है रोशन लाल हलवाई। तो रोशन हलवाई के यहाँ कभी भी जाओ ना और कहोगे अंकल एक किलो बर्फ़ी चाहिए, तो कहेगा बेटा इमरती भी आई है, ज़रा चख के देखो। वो एक टुकड़ा देगा और आपको खिला देगा। आपको कोई ठीक है बर्फ़ी तो दे ही दो, एक किलो इमरती भी दे दो। तो टेस्ट योर प्रोडक्ट की ऑप्शन वहाँ होनी चाहिए। आप देखिए आजकल जो रेडीमेड गारमेंट के स्टोर हैं वो टेस्ट योर प्रोडक्ट के लिए क्या कहते हैं, आप सूट है पहन के देखिए, ट्रायल रूम में जाइए पहनिए, अच्छा लगे तो खरीदिए। काफ़ी सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जहां पर कस्टमर को प्रोडक्ट टेस्टिंग के लिए दिया जा सकता है और पसंद करता है तो वो खरीद सकता है। डीकैथलॉन के शोरूम में आप जाएँ तो वहाँ पर साइकिल हैं, जिम इक्विपमेंट हैं, बैडमिंटन है, फुटबॉल है, तो लोग वहाँ पर खेल खेल के टेस्ट भी करते हैं। पहले बात तो डीकैथलॉन के स्टोर्स इतने बड़े बने हुए हैं तो वहाँ पर लोगों को वैसे एक्सक्लूसिव लगता है, तो वो चीज़ों को टेस्ट करके भी देख लेते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के शोरूम पर आप जाएंगे तो वहाँ भी देखेंगे कि आप प्रोडक्ट को टेस्ट कर सकते हैं। स्क्रीन्स, डिस्प्लेज सारी लगी हुई हैं, मोबाइल फ़ोन सारे लगे हुए हैं, साउंड सिस्टम सारे लगे हुए हैं। आप जाओ, फील करो, टेस्ट करो, उनको अच्छे से एक्सपीरियंस करो, पसंद आए तो खरीद लीजिए। तो ये एक तरीका होता है जहाँ कस्टमर के साइकोलॉजिकल माइंड को हिट किया जाता है कि भाई ये प्रोडक्ट मैंने यूज़ करके देखा है, मज़ा आ गया। जैसे आप बॉश के शोरूम में जाएंगे ना तो वो हेडफोन अपने आप लो, लगाओ और उसमें जो म्यूज़िक आप सुनेंगे, आप लोग एक एक बीट, एक एक झनकार, एक एक आवाज़, एक एक रिदम बिल्कुल ठीक सुनाई दे रही है। आपको लगेगा यार साउंड सुनना है ना, म्यूज़िक सुनना है, तो इसी तरह के इक्विपमेंट में सुनना है। तो कस्टमर जब टेस्टिंग करता है, फीलिंग करता है, तो उसकी बाइंग की जो इच्छा है वो और ज़्यादा प्रबल हो जाती है और ज़्यादा आसानी से खरीदने के लिए तैयार हो जाता है। तो देखो प्रोडक्ट टेस्टिंग को लेकर ना मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूँ। मान लो आप एक ऐसे स्टोर पर गए हैं जहां पर आप फ़ोन खरीदे हैं डेढ़ लाख रुपए का, लेकिन वो है डब्बा पैक। वो कहेगा सर आप पैसे देंगे तभी डब्बा खोल सकते हैं, सील्ड पैक मेरा फ़ोन है। लेकिन फिर आप दूसरे स्टोर पर गए, उसने कहा जो भी टेस्ट करना है आपको मोबाइल फ़ोन का डिस्प्ले में लगा हुआ है, आप अच्छे से चलाओ, फंक्शन चेक करो, कैमरा चेक करो, रिंगटोन चेक करो, उसके फीचर्स चेक करो, तो आप कौन से स्टोर से खरीदेंगे? मैं पूरी गारंटी करता हूं कि आप उस स्टोर से खरीदेंगे जहां पर आपने डब्बा पैक देखा था। नहीं ना, आप उस स्टोर से खरीदेंगे जहां पर आपने उस प्रोडक्ट को एक्सपीरियंस किया था। तो जहां पर आप प्रोडक्ट को एक्सपीरियंस कर सकते हैं वहां sales का वॉल्यूम बढ़ता है। इसीलिए ट्रेडिशनल शॉप भी धीरे धीरे अपने आप को ऐसे डिजाइन कर रही है कि वहां पर वो कस्टमर को प्रोडक्ट की टेस्टिंग करा सकें। अब जो टेक्निक मैं आपको बताने वाला हूं वो भी कस्टमर का footfall बढ़ाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, और वो है movable and portable display. Friend, जो आप जो डिस्प्ले यूनिट बनाते हैं ना, ज़्यादातर हम लोग में से बहुत सारे लोग फिक्स्ड डिस्प्ले यूनिट बनाते हैं और सालों साल उस डिस्प्ले को बदलते नहीं हैं। कस्टमर के माइंड में उस डिस्प्ले की इमेज बन चुकी होती है और जब भी वो दोबारा आपकी शॉप पर आता है कहता है अरे ये तो वही पुराना स्टोर है। आपने देखा होगा कई सारे रेस्टोरेंट सिटिंग अरेंजमेंट को बार बार चेंज कर देते हैं, जिसकी वजह से एक न्यू फीलिंग आती है कस्टमर के माइंड में। तो दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जब आपका डिस्प्ले पोर्टेबल होगा, मूवेबल होगा, एक स्थान से दूसरे स्थान तक आप आसानी से मूव कर पाएंगे, उसका प्लेसमेंट चेंज कर पाएंगे, तो साथ साथ वहां पर क्लीननेस और हाइजीनिकनेस भी बनी रहेगी। दोस्तों, अगली जो टेक्निक है ना, वो भी sales के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार आपने देखा है कि कस्टमर शॉप पर आया, उसने प्रोडक्ट को देखा और उसके मन में ये फीलिंग आ गई कि शायद बहुत महंगा होगा, मैं खरीद नहीं पाऊंगा, ये मेरे बजट में नहीं होगा। इसीलिए जो टेक्निक मैं आपको बताने वाला हूं ना, वो जहां जहां पर लगाई जाएगी वहां पर आपको ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा। कीप प्राइसिंग विजिबल, उसका जो रेट है ना वो विजिबल कर दो। मतलब कस्टमर को ये पता हो कि जो प्रोडक्ट मैं देखने जा रहा हूं, खरीदने जा रहा हूं, फील करने जा रहा हूं, टेस्ट करने जा रहा हूं, उसका प्राइस कितना है। अब प्राइस जैसी वो देखता है तो वो अपने माइंड में ये पूरा बजट बना लेता है कि मेरा इतना बजट है, मुझे खरीदना है या नहीं खरीदना है। लेकिन जैसे ही वो प्राइस देखता है ना, और साथ में एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी देखता है, तो डिस्काउंटेड प्राइस देखने के बाद, वो स्कीम का या ऑफर का प्राइस देखने के बाद कई बार प्रोडक्ट खरीदने का मन भी बना लेता है। ऐसे में आपके sales के वॉल्यूम के बढ़ने की कई संभावनाएं होती हैं। और साथ में ये भी लिखा है कि जीरो इंटरेस्ट ईएमआई, वो भी छह ईएमआई में आपको मिल जाएगा, आपका उस क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। तो जिसका फिलहाल खरीदने का बजट नहीं था या क्षमता नहीं थी, उसने सोचा यार ईएमआई पर तो देना है, चलो देते रहेंगे आराम से, तो वो भी प्रोडक्ट को खरीद लेता है। कहने का मतलब जब आप प्राइस विजिबल करते हैं, उसका डिस्काउंट विजिबल करते हैं, उसका ऑफर विजिबल करते हैं, उसका बाइंग का डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन विजिबल करते हैं, तो उससे कस्टमर बहुत कन्वीनियंट फील करता है और प्रोडक्ट खरीदने में वो डिसीजन जल्दी ले लेता है कि मुझे वो प्रोडक्ट खरीदना है या नहीं खरीदना है। इसीलिए हमेशा अपने प्रोडक्ट के प्राइस को विजिबल रखें। तो फ्रेंड्स, ये थी वो ऐसी टेक्निक्स जिनसे हम कस्टमर का footfall अपने शोरूम, अपने शॉप या अपनी आउटलेट पर बढ़ा सकते हैं और आसानी से sales के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। आपने इस वीडियो को पूरा देखा है, ये इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण है कि आप बिजनेस की लर्निंग करना चाहते हैं। मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव, अपने नोन पर्सन के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें, ताकि वो भी इस बात को समझ जाएं कि आप वैल्यूएबल कंटेंट को कंज्यूम करते हैं, इंटरनेट पे केवल टाइम खराब नहीं कर रहे हैं। और जब वो भी सीखेंगे, समझेंगे, तो आपका जो सर्कल है वो एक तरह के टॉपिक्स पर डिस्कस करेगा, जिससे आपको भी नए आइडियाज मिलेंगे और उनको भी मिलेंगे और आप लोग मिलकर आपस में आगे बढ़ेंगे। इसीलिए इस वीडियो को अभी के अभी अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव और नॉन पर्सन को शेयर कर दें। साथ में लाइक एंड कमेंट भी जरूर कर दें ताकि हमारा मोटिवेशन भी बढ़े। जब हम मोटिवेट होंगे तो हम बिजनेस के और ज़्यादा वैल्यूएबल कंटेंट आपके लिए लेकर आएंगे। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।
और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। आप बेल आइकन प्रेस नहीं करते हो तो आपको नोटिफिकेशन नहीं आता। फिर कई बार आप कॉल करके पूछते हो, मैसेज करते हो कि सर कोई नया वीडियो नहीं आया, तो रिक्वेस्ट है बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आप लोगों के सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।